तो हेलो फ्रेंड्स, आज मेरे पास एक फ़ोन आया है जो कि एम आई नोट 5 है, जिसके अंदर लाइट का इशू है। तो ये देख सकते हैं आप फ्रेंड्स। तो, तो इस तरह से इसमें जो लाइट का इशू है मैं आपको दिखाता हूँ उसमें। तो मैंने ऑलरेडी असेंबल इसको करके रखा हूँ ताकि टाइम ज़्यादा ना लगे। तो टाइम की जो बचत <laughs> करनी पड़ेगी आप सब लोगों को। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छे से खोल लिया है। इसका जो कैमरा वगैरह देखिए इस तरह से आपको खोलना है। आपको इसका कैमरा है और इसका जो भी सामान है आप इस तरह की जीपर लीजिएगा, कैमरा वगैरह, नट वगैरह और इसका फिंगरप्रिंट वगैरह अच्छे से रखना है आपको, ताकि इसमें दाग ना लग जाए कोई। मतलब एक्चुअली होता क्या है ना, हम लोग जब काम करते हैं तो कभी-कभी कैमरा रिमूव नहीं करते हैं, कुछ कुछ पार्ट्स रह जाते हैं जिसकी वजह से बर्निंग का चांस, कैमरा ख़राब होने का चांस ज़्यादा रहता है। तो इस कंडीशन में मैंने देखिए इस तरह से जीपर लिया है और जीपर में मैंने अच्छी तरह से कैमरा वगैरह को रख दिया है ताकि ये ख़राब ना हो, क्योंकि ये हमें काम करना है इसके मदरबोर्ड के ऊपर। तो फ्रेंड्स मैंने इसको अलग रख दिया साइड में। तो, तो देखना कि इसमें भी इस, इस फ़ोन में लाइट की प्रॉब्लम है। तो मैं फ़ोन को एक बार ऑन कर लेता हूँ, ठीक है। आप ज़रा थोड़ा ध्यान दीजिएगा, फ़ोन ऑन है, शायद ना दिखाई दे क्योंकि इसमें जो लाइट है काफ़ी कम है। तो आप वाइब्रेट अगर फ़ोन होता है तो आप समझ जाएंगे फ़ोन चालू हो गया है। फ़ोन चालू हो चुका है हमारा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हल्का हल्का से एकदम लाइटली यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा, शायद मे बी मैं कोशिश करता हूँ दिखाने की, शायद आपको थोड़ा बहुत दिख जाए। तो मुझे लगता है कुछ शायद कुछ भी दिखाई यहाँ पे नहीं दे पा रहा है, क्योंकि देखिए यहाँ पे थोड़ा सा एक स्पॉट टाइप का लग रहा है, डिस्प्ले शायद टूटा हुआ भी है। और यहाँ देखिए आवाज़ आ गया, इसमें साउंड आया, आपने सुनाई देगा शायद। लेकिन इसमें जो इशू है, मैंने दूसरा डिस्प्ले भी ला के देख लिया है, तो हम लोग उसको स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे। देखिए फ्रेंड्स होता क्या है, देखिए फ़ोन ऑन हो चुका है हम लोग का। आप अगर ध्यान से देखिएगा तो अब शायद आपको पता चल जाए कि ये फ़ोन ऑन हो चुका है। देखिए इस तरह से काफ़ी जो कॉम्प्लिकेशन आते हैं, मैं आपको बताता हूँ। अगर आपका कोई डायग्राम नहीं है तो आपको कैसे डायग्नोज करना है। सबसे पहले जो हमारी जो ग्राफिक, इसमें अगर इसमें देखिए ग्राफिक्स फ्रेंड्स आ रहा है, तो ग्राफिक्स आने का जो रीजन है वो हमारा ग्राफिक्स सेक्शन लगभग लगभग ठीक है। तो हमारी यहाँ पर लाइट नहीं आ रही है। लाइट सेक्शन अगर हमारा वर्क नहीं करता तो हमें सबसे पहले क्या करना पड़ता है, वोल्टेज चेक करनी पड़ती है। हमारे जो डिस्प्ले कनेक्टर तक जो वोल्टेज आनी चाहिए उस सप्लाई को चेक करना पड़ता है।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिएगा देखिएगा यहाँ पर ये उनतालीस पिन का कनेक्टर यहाँ पे लिखा हुआ है और हम लोग अभी इसको ट्रेसिंग करते हैं कि इसके डिस्प्ले कनेक्टर पे, कि डिस्प्ले कनेक्टर पर बैटरी जितनी सप्लाई, आगे बैटरी को देख लेते हैं बैटरी सप्लाई यहाँ पे कितनी है। तो हम लोग मीटर मल्टीमीटर पे आ जाते हैं। तो मल्टीमीटर से हम बैटरी की जो सप्लाई है उसको चेक कर लेंगे कि हमारी बैटरी में सप्लाई कितनी है। तो मीटर आपको दिखाई दे रहा होगा फ्रेंड्स, तो देख लेते हैं हम लोग, एक ग्राउंड कर लेते हैं और बैटरी पे देखते हैं यहाँ पर बैट ऑन, बैट ऑन, यहाँ पे हम बैटरी की सप्लाई यहाँ पे ये यहाँ पे कुछ पार्ट्स लगा था जो कि रिमूव कर देगा। देखिए three point seven seven one, तो इतनी जो सप्लाई है, इतनी सप्लाई हमारे डिस्प्ले कनेक्टर पर आनी चाहिए। देखिए आपका कोई स्कीमेटिक नहीं है, मैं बिना स्कीमेटिक का आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए बहुत से भाई लोग हैं जिसके पास स्कीमेटिक अभी भी अवेलेबल नहीं है। तो फ्रेंड्स हम लोग डिस्प्ले कनेक्टर पे देखिए पहले बैटरी को निकाल लेते हैं, उसके बाद डिस्प्ले कनेक्टर को निकालेंगे, ठीक है, ओके। तो हम लोग एक काम करते हैं, मदरबोर्ड को निकाल लेते हैं, मदरबोर्ड और बैटरी को निकाल लेते हैं ताकि हम अच्छे से काम कर सकें, ताकि मदरबोर्ड को अच्छे से हम काम कर सकें। बैटरी और बोर्ड को निकाल लेते हैं। फ़ोन हमारा टोटली वर्क कर रहा है, बट हमें चेक करना है अभी फ़ोन को। देखिए डिस्प्ले टूटा हुआ, मैं दिखा देता हूँ आपको वाला। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने बैटरी को लगा लिया, तो यहाँ पे हमें देखनी है डिस्प्ले के किस कोई ना कोई पिन पे आपको वोल्टेज जरूर मिलेगी। तो हम स्टेप बाय स्टेप चेक कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देख लेते हैं हम। तो यहाँ पर मुझे यहाँ पर जो पता है, मैं आपको ज़्यादा टाइम ना लेट नहीं करता हूँ। देखिए यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच, इसकी पाँच नंबर की जो पिन है यहाँ पे वोल्टेज आपको कम मिल रही है। देखिए ये इसकी जो सप्लाई है वो कम हो चुकी है, 2.1 वोल्ट के लग रहे हो, यहाँ पे 3.7 के लगभग सप्लाई आनी चाहिए। तो इस कंडीशन में आप पता लगा सकते हैं कि सप्लाई कहीं ना कहीं कोई ना कोई ड्रॉप हो रही है। तो यहाँ पे कोई ना कोई पार्ट्स है जो कि हमारा ख़राब है। तो फ्रेंड्स हमें ये ध्यान देना है। तो यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच नंबर की सप्लाई जब भी हम चेक करते हैं, देखिए पहले टू पॉइंट थी, अब धीरे धीरे कमती होती रही। तो इसका मतलब इसके बीच में कोई ना कोई कंपोनेंट जो कि ये काम कम ज़्यादा जो करता है, जो बूस्टिंग का काम करता है, या फिर कोई भी पार्ट्स हो सकता है इसमें। जहाँ तक ये जो कम ज़्यादा की जो प्रॉब्लम है बूस्ट कॉइल की वजह से आ सकती है। तो हम लोग एक बार जो उसके ट्रेसिंग है उसको देख लेते हैं, लाइट सेक्शन को थोड़ा सा देख लेते हैं, वो बिना डायग्राम के। मेरे पास कभी कोई डायग्राम नहीं है, हो सकता है आपके पास भी कोई डायग्राम ना हो, तो इस तरह डायग्नोस करना है आपको। सबसे पहले बैटरी इतनी सप्लाई अपने डिस्प्ले कनेक्टर पर देखनी है। वो कोई सी पिन पे हो सकती है, एक इस पे हो सकती है, इस पे हो सकती है, दो नंबर पे हो सकती है। अगर आपको पता है तो अच्छी बात है, नहीं तो आप एक दो करके आप देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप जो है हमारा, जो हमें पीछे आना है लाइट सेक्शन के ऊपर।
तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने भी मदरबोर्ड को मदरबोर्ड के बैक साइड में ज़रा स्टीन को हम लोग निकाल लेते हैं। उसके बाद हम लोग चेक करेंगे कि हमारे यहाँ पे जो लाइट सेक्शन है उसमें क्या इशू हो सकता है जिसकी वजह से हमारी वोल्टेज में जो वेरिएशन आ रहा है, जहाँ की वोल्टेज आनी चाहिए three point seven seven one के करीब, और वहाँ पे वोल्टेज में लगभग लगभग दो वोल्ट आ रहे हैं, और वो भी उसमें वेरिएशन उसका जो वोल्ट है वो धीरे धीरे कम तैयार रहा है। तो वो किस वजह से हो रहा है, ये किस फॉल्ट की वजह से हो रहा है, इसको हम एक बार डायग्नोज करेंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो को ध्यान से देखिए। मैं जो यहाँ पे देखिए एक बूस्ट कॉइल लगी है और यहाँ पे एक रेक्टिफाइड डायोड मिल रहा है। तो यहाँ पे पहले स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स पहले हम देख लेते हैं जो हमारी जो पिन से जो एनोड की पिन से जो जुड़ा हो सबसे पहले, और हम इसकी इनपुट सप्लाई से आईसी की जो रिक्वायरमेंट है सबसे पहले उसको चेक करेंगे। तो यहाँ देखते हैं इसकी जो इनपुट सप्लाई है हमारी 3.7, तो इतनी जो सप्लाई हमें मिल रही है, ये सप्लाई हमें जो एनोड पे है, एनोड के पिन पे देख सकते हैं। देखिए एनोड का ये पिन है, एनोड का जो पिन है यहाँ पे कनेक्टेड है, डिस्प्ले का एनोड, जो कि बूस्ट कॉइल का जो मेन सिरा है। देखिए दोनों तरफ सेम वोल्टेज है। अब हम डायोड को चेक करेंगे तो स्टेप बाय स्टेप हमें आगे की तरफ बढ़ना है। मैंने इससे पहले कई सेक्शन में इसके डिटेल में बारे में बता, बताया है इसमें। तो फ्रेंड देखिए हम रेक्टिफाइड डायोड में देख लेते हैं। ये हमारा रेक्टिफाइड डायोड है जो कि हमारी डीसी की जो एसी पल्सेस होते हैं उसको मैं उसको डीसी में कन्वर्ट कर देता है। तो वो डीसी को देखिए इस तरफ दोनों तरफ यहाँ पे देखिए एक 1.6 जो हमारी जो एनोड की सप्लाई है वो यहाँ पे इतनी मिल रही है। तो हमें एक बार बूस्ट कॉयल है उसकी भी दोनों तरफ हम सप्लाई चेक कर लेना है कि वो दोनों सब सप्लाई कितनी सप्लाई यहाँ पे आ रही है। तो फ्रेंड्स हमें जो बूस्ट कॉयल है तो ये हमारा जो है रेक्टिफाइड डायोड है, यहाँ पर सप्लाई हम दोनों तरफ हमें जो सेम सप्लाई मिल रही है जो कि हमारी एनोड की सप्लाई है। तो यहाँ पर जो हमारी बूस्ट कॉयल है, बूस्ट कॉयल के दोनों तरफ सप्लाई वगैरह चेक कर लेते हैं कि हमारी सप्लाई यहाँ पर कितनी है। तो फ्रेंड्स एक तरफ हम देख लेते हैं हमारी बूस्टिंग करती है ये कॉयल, और यहाँ पे इतनी सप्लाई है, ये यहाँ से कनेक्टेड होता है। और बूस्ट कॉयल जो है हमारे रेक्टिफाइड डायोड से कनेक्टेड होता है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि यहाँ पे देखिए एक तरफ देखिए वोल्टेज आपका 3.7 के लगभग मिल रही है, और दूसरी तरफ अगर हम चेक करेंगे तो हमें देखते हैं कितनी वोल्टेज मिलती है। तो देखिए एक तरफ हमारी 3.77 वोल्टेज और हम दूसरी तरफ अगर चेक करते हैं तो यहाँ हमें 1.5 जो कि हमारी एनोड की सप्लाई जितनी मिल रही है। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं हमारी ये कॉयल डिस्टर्ब हो सकती है, क्योंकि कॉयल जो होती है अंदर से शॉर्ट होती है। तो हमें दोनों तरफ एक ही सप्लाई मिलनी चाहिए, एक ही रीडिंग मिलनी चाहिए। तो ये कॉयल के एक तरफ देखिए सप्लाई 1.5 के लगभग मिल रही है, जो कि हमारी एनोड पर जितनी सप्लाई मिल रही थी, और ये दूसरी तरफ हमारी जो सप्लाई मिल रही थी वहाँ पे हमने चेक किया कि वहाँ पे 3.7 मिल रही है। तो हम इस कॉयल को एक बार चेक कर लेंगे और इस कॉयल को चेंज करके देखेंगे, और इस कॉयल को एक बार बजर के मोड में ला के एक बार देख लेते हैं कि इस बॉय जो हमारा जो रीडिंग है वो ठीक है कि नहीं। तो यहाँ पे देखिए हमारी जो रीडिंग है एकदम जीरो रीडिंग आ रही है यहाँ पे। तो इसका मतलब देखिए आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कोई रीडिंग नहीं है, इसका मतलब ये कॉयल हमारे अंदर से ओपन हो चुकी है। तो इस कॉयल को हम चेंज करेंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो बने रहिए, वीडियो थोड़ा सा मैं फॉरवर्ड कर देता हूँ ताकि हम काम को जल्दी से कर सकें। तो फॉल्ट लगभग लगभग हमारा डायग्नोस हो चुका है कि हमारी जो कॉयल है, एक तरफ हमारी जो वोल्टेज है 3.7 है जितनी बैटरी इतनी सप्लाई, और दूसरी तरफ जो हमारी सप्लाई है वहाँ पर 1.53 या 1.73 इस तरह की सप्लाई हमें मिल रही है, जो कि हमारी एनोड पिन पे हम जो हमने चेक की थी वही सप्लाई मिल रही है। और ये क्योंकि मिलना लाजमी बनता है क्योंकि ये सप्लाई हमारी जो डिस्प्ले कनेक्टर पे आती है यहाँ से होते हुए आती है। तो हम इस कॉयल को चेंज करेंगे, उसके बाद हम आ, देखेंगे हमारा फॉल्ट जो है ठीक होता है कि नहीं। तो फ्रेंड्स मैं थोड़ा वीडियो को थोड़ा सा फॉरवर्ड कर देता हूँ और कॉयल को चेंज करके हम लोग देखते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, ये कॉयल जो है हमारी ठीक है वाली, तो आप देख सकते हैं। तो अब हम इसकी जो सप्लाई है फिर से हम देखेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, एक बार हम सप्लाई को चेक कर लेते हैं और बोर्ड काफ़ी हीट भी है तो हीटिंग को थोड़ा सा हम ठंडा कर लेते हैं, थोड़ा सा हम थिनर लेकर थोड़ा सा वॉश कर लेते हैं ताकि हमारी जो हीटिंग है थोड़ी सी नॉर्मल हो जाए। उसके बाद हम सप्लाई को चेक करेंगे, हमारी जो बूस्ट कॉयल में जो सप्लाई जो हमें मिल रही थी और हमारे बैटरी कनेक्टर की जो सप्लाई है वो बूस्ट कॉयल से होते हुए हमारे रेक्टिफायर डायोड में आती है, रेक्टिफायर से होते हुए जो हमारा जो फ्यूज फ्यूज है और आपका जो जो फिल्टर लगा हुआ कैपेसिटर है वहाँ से होते हुए हमारी एनोड की पिन पे आती है। और वो सप्लाई को हमें चेक करना है। वो सप्लाई जो कि हमारे डिस्प्ले कनेक्टर पर नहीं आ रही थी, वो सप्लाई हमारी बन रही है कि नहीं। मेन जो हमें फॉल्ट था वही फॉल्ट हमें फाइंड हो चुका था। हमने अब, अब ये हमारी जो बूस्ट कॉयल है इसको हमने चेंज किया। अब हम इसे नॉर्मली बैटरी ला के हम देखते हैं कि हमारे बैटरी कनेक्टर की जो सप्लाई है वो हमारे डिस्प्ले कनेक्टर तक आ रही है कि नहीं। तो बैटरी कनेक्टर की जो सप्लाई हमारे डिस्प्ले कनेक्टर तक अगर आ जाती है तो इसका मतलब हमारी बूस्ट कॉयल भी ओके हो चुकी है और हमारी जो लाइन है डिस्प्ले कनेक्टर की जो लाइन है एनोड की लाइन वो भी कम्प्लीटली ठीक हो चुकी है। उसके बाद हम डिस्प्ले ला के चेक करेंगे। तो फ्रेंड्स वन two three five five number की पिन पे देखिए फ्रेंड्स, देखिए हमारी जो वोल्टेज जो नहीं आ रही थी थोड़ी देर पहले हमने जो चेक किया था, अब हमारी जो वोल्टेज आ चुकी है थ्री पॉइंट सेवन सेवन थ्री, जो कि लगभग फुल ओके सप्लाई है। और जो हमारा जो फॉल्ट है वो हमने जिस तरह फाइंड किया, मैं आपको नॉर्मली बता रहा हूँ कि बिना स्कीमेटिक के इस तरह ही फाइंड किया जाता है। और हम इस हम अब, अब ये मदरबोर्ड को पैनल में लगा के चेक करें कि हमारा जो फॉल्ट है वो फाइंड हुआ है कि नहीं, सॉरी फॉल्ट जो हमारा जो है इसमें ठीक हुआ है कि नहीं। हमारी जो डिस्प्ले पे जो ग्राफिक आ रही आ रही थी, लाइट नहीं आ रही थी, वो हमने कैसे किस तरह से चेक किया और कैसे उसको फाइंड किया। और अब हम जो हमारी जो सप्लाई है उसकी जो ब्रेक थी हमने उसको कॉयल को चेंज करके जो ठीक किया है। उसके बाद हम चेक करते हैं कि हमारा जो डिस्प्ले पर लाइट इस टाइम आती है कि नहीं। तो फ़ोन हमारा ऑन हो चुका है, वाइब्रेट हो गया और ये देखिए हमारा डिस्प्ले पर ग्राफिक और लाइट दोनों आ चुका है। ग्राफिक तो पहले से आ रही थी लेकिन लाइट की वजह से हमें ग्राफिक नहीं दिखाई दे रही थी। तो फ्रेंड्स देखिए हमारा सेट फुली ऑन हो चुका है। तो फ्रेंड्स किसी भी अगर फ़ोन में अगर फॉल्ट आता है तो आपको इसी तरह फाइंड करना है। आपको स्टेप बाय स्टेप जो हमारा जो एक जो बेस है जो लाइट सेक्शन का उस तरह से करना है। मैंने काफ़ी जो वीडियो बनाई है लाइट सेक्शन के ऊपर, लाइट और ग्राफिक सेक्शन पर डीप नॉलेज मैंने दी है इसमें, तो उसके बेसिस पे भी अगर आप काम करते हैं तो आप हंड्रेड परसेंट रिपेयर कर सकते हैं। देखिए फ़ोन हमारा बंद हो चुका है, शायद इसमें चार्ज की वजह से बंद हो चुका है। तो फ़ोन को एक बार हम चार्ज पर ला के चेक कर लेते हैं कि हमारा फ़ोन वाकई में बंद हो गया या हमारी लाइट बंद हो गई या फिर सेम फॉल्ट हुआ या फिर हमारा फ़ोन चार्ज नहीं है। तो चार्जर को हम इन कर देते हैं और हम देखते हैं फ्रेंड्स हमारा जो फ़ोन है उसमें चार्जिंग की प्रॉब्लम की वजह से वो फ़ोन हमारा ऑफ हो गया था। तो फ़ोन को हम फिर दोबारा से ऑन कर लेते हैं ताकि प्रॉपर मैं दिखा सकूँ आपको कि हमारा फ़ोन फुली वर्क कर रहा है। देखिए डिस्प्ले डैमेज कंडीशन में, लेकिन फिर भी इसमें ग्राफिक था और लाइट की प्रॉब्लम थी। और देखिए इसमें लाइट भी आ चुकी है, ग्राफिक्स भी आ चुकी है, दोनों फर्स्ट क्लास वर्क कर रही है। तो देखिए फ्रेंड्स, तो मैंने आपको बताया कि आपको कोई भी काम करना है, आपका जो बेस है वो सेम होना चाहिए। आईसी चेंज हो सकती है, मोबाइल चेंज हो सकता है, लेकिन बेस कभी चेंज नहीं होता है, वो बेस एक ही तरह से काम करता है। तो आपको जो है आईसी बेसिस पर काम करना है, कोई भी मोबाइल के जो मॉडल नंबर है उसके बेसिस पर काम नहीं करना है। मोबाइल का जो मॉडल नंबर के हिसाब से अगर काम करिए, कंपनी के हिसाब से काम करेगा तो आप कभी आप काम नहीं कर पाएगा, क्योंकि हर किसी मोबाइल का डायग्राम मार्केट में अवेलेबल नहीं है। तो हमें जब एक आईसी का अगर बेस मालूम है तो हम उस आईसी का बेस हमें देखना है कि उस मोबाइल में कौन सी आईसी लगी है, उसका बेस किस तरह से काम होगा। देखिए इसमें एम आई नोट फाइव है, अगर मेरे पास डायग्राम नहीं होता हम नोट फोर का जो डायग्राम है उसके हिसाब से भी काम ट्रेस कर सकते हैं, काम कर सकते हैं। तो उसमें इसमें लगी थी P M I eight nine five two I C, जो कि लाइट और ग्राफिक दोनों के लिए जिम्मेदार है, और ये हमारी चार्जिंग आई सी है और ये हमारी प्राइमरी पावर भी इसको बोल सकते हैं हम। तो वो charging I C, graphic, light section और काफ़ी इसमें जो चार चीज़ों का कॉम्बिनेशन दिया है। तो पी एम आई का इससे मतलब है कि ये चार्जिंग आई सी है, ओके, चार्जिंग और ग्राफिक इसमें दिया था। तो फ्रेंड उसी बेस पे हमें काम करना है। तो फ्रेंड्स हमारा फ़ोन जो है कि ठीक हो चुका है और फ़ोन को मैंने ऑफ़ कर लिया। तो फ्रेंड्स देख लीजिए, और आप वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए। तो प्लीज़ thank you.